मंगलवार को प्रयागराज उमेश पाल मर्डर केस से मामले में आरोपी माफिया अतीक और अशरफ के वकील खान सौलत हनीफ की पुलिस रिमांड मंजूर हो गई थी। बुधवार सुबह अतीक और अशरफ के वकील को जेल से रिमांड पर लेकर धूमनगंज थाने में पूछताछ के बाद पुलिस हनीफ को लेकर उसके घर गई, जहां से पुलिस को हनीफ की निशानदेही पर एक असलहा और एक मोबाइल फोन बरामद हुआ है। इस मोबाइल फोन कॉल डिटेल के जरिए पुलिस खान सौलत हनीफ के कर्मचारियों तक पहुंचेगी, जिसमें कई बड़ी संपत्ति का राज खुल सकता है और कई कानून के घेरे में आ सकते हैं। आपको बता दें कि धूमनगंज थाना प्रभारी की तरफ से पीसीआर के लिए अर्जी दी गई थी, जिसकी पेशी के दौरान अभियोजन पक्ष ने सात दिन की रिमांड मांगी थी। बता दें, उमेश पाल अपहरण कांड में खान सौलत हनीफ का नाम भी सामने आया था। उसके बाद उमेश पाल हत्याकांड में भी साजिश में शामिल होने का आरोप लगा था। इसके बाद अतीक अहमद और दिनेश पासी और वकील हनीफ को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिसके बाद कुछ दिन पहले पेशी हुई थी तो पुलिस को रिमांड नहीं मिल पाई थी। बुधवार सुबह पुलिस नैनी सेंट्रल जेल जाकर हनीफ को रिमांड पर लिया और मोबाइल की बरामदगी की, जिससे कई राज खुलने की उम्मीद है। इस मोबाइल फोन कॉल डिटेल के जरिए ये भी पता लगाया जाएगा कि उमेश पाल हत्याकांड में और कितनी भागीदारी इस वकील की रही है।